दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे catizen के केटी TOKEN की, उसका प्राइस क्या रह सकता है, उसके साथ ही सप्लाई कितना यहाँ पर मार्केट में देखने को मिलने वाला है, क्या आपको एक अच्छे प्राइस लेवल पर केटी जो है वो लिस्ट होता हुआ नजर आएगा, एक डॉलर जा सकता है, दो डॉलर जा सकता है या फिर पाँच डॉलर तक भी ये हिट कर सकता है। सारे सवालों के जवाब इस वीडियो में मिलेंगे, लेकिन सबसे पहला काम करना, अगर टेलीग्राम से कनेक्टेड नहीं है, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जाकर ज्वाइन कर लीजिए। हर एक अपडेट, हर एक टास्क वहां पर प्रोवाइड किया जाता है। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले। सबसे पहले अगर हम बात करें catizen की, TOKENOMICS यहाँ पर पहले आपको शेयर कर देता हूँ, उसके बाद यहाँ पर प्राइस वगैरह की बात करूंगा। सेंट्रलाइज एक्सचेंजेस पर जो डिपॉजिट हो रहा था वो यहाँ पर बंद हो चुका है। अब बात आती है यहाँ पर इसकी लिस्टिंग की। बीस September को ये लिस्ट होने वाला है और टाइमिंग वगैरह क्या है, तो टाइमिंग यहाँ पर रहेगी इंडियन टाइम के अनुसार साढ़े तीन बजे थ्री थर्टी पी एम को यहाँ पर ये लिस्ट हो जाएगा एक्सचेंजेस के ऊपर, चाहे वो बिटगेट हो, चाहे वो बायबिट हो, चाहे वो यहाँ पर बाइनेंस हो, सभी पर अवेलेबल होने वाला है। अब बात आती है यहाँ पर इसके प्राइस की। इसको लेकर नेगेटिविटी इस वजह से भी है कि यहाँ पर इसका जो सप्लाई एयर ड्रॉप के लिए दिखाया गया है, एयर ड्रॉप का अमाउंट दिखाया गया वो काफ़ी कम है। उसी वजह से कई लोगों को यहाँ पर दो चार TOKEN मिले हुए हैं जिनको उन्होंने यहाँ पर स्टेक पर भी लगा दिया है। अब बात आती है यहाँ पर TOKENOMICS की, तो यहाँ पर इसका जो सप्लाई है वो वन बिलियन रहने वाला है। हंड्रेड परसेंट अगर आप देखें सप्लाई वन बिलियन रहेगा, जिसमें से थर्टी फोर परसेंट जो है वो एयर ड्रॉप के लिए इन्होंने अलग कर दिया है। नाइन परसेंट बाइनेंस लॉन्च पूल के पास है, जो अभी प्रोग्राम चल रहा है जिसमें कई लोगों ने स्टेक किया होगा एफ डी यू एस डी या फिर जो यहाँ पर बी एन बी है उसको स्टेक करा होगा, तो उनको यहाँ पर रिवॉर्ड के रूप में नाइन परसेंट हिस्सा जो है वो यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। पाँच परसेंट लिक्विडिटी का होगा, इसके बाद फिफ्टीन परसेंट ट्रेजरी का होगा, ट्वेंटी परसेंट टीम का हिस्सा होगा, टेन परसेंट इन्वेस्टर और सेवन परसेंट एडवाइजर। ठीक है, तो ये सब यहाँ पर मिलाकर हो रहा है हंड्रेड परसेंट। अब इसमें से आप देखिए पूरा यहाँ पर TOKEN जो है वो यहाँ पर रिलीज नहीं होने वाला, मार्केट में आने नहीं वाला है। इसमें से सिर्फ total number of KT token जो टीजी के दिन यहाँ पर अवेलेबल होगा, TOKEN जनरेशन इवेंट मतलब बीस September को जब लिस्टिंग होगी तब अवेलेबल होगा, वो सिर्फ यहाँ पर थर्टी पॉइंट फाइव परसेंट ही हो रहा है, मतलब तीन सौ पाँच मिलियन ही हो रहा है। The remaining tokens will be blocked. यहाँ पर बचे हुए TOKENS जो है वो यहाँ पर अभी ब्लॉक है, अभी उन्हें मार्केट में नहीं उतारा गया है। अगर आप ये देखेंगे तो बाइनेंस की तरफ से भी यही यहाँ पर एयर ड्रॉप का जो सप्लाई है वो बताया जा रहा है कि इतना अमाउंट यहाँ पर केटी का रहने वाला है। मतलब इसका जो सर्कुलेटिंग सप्लाई होगा वो सिर्फ यहाँ पर तीन सौ पाँच मिलियन होगा। किस दिन? जब यहाँ पर ये लिस्ट होगा। थर्टी पॉइंट फाइव परसेंट यहाँ पर इसका सप्लाई देखने को मिलेगा। अब इस सप्लाई में से फिफ्टीन परसेंट जो है वो एयर ड्रॉप के रूप में दिया गया है, नाइन परसेंट बाइनेंस लॉन्च पूल का है, पंद्रह परसेंट आप सबको दे दिया है, किसी को दो, किसी को चार, किसी को सौ, किसी को पाँच सौ। नौ परसेंट जो है बाइनेंस के पास है लॉन्च पूल वाला प्रोग्राम। पाँच परसेंट जो है वो लिक्विडिटी है, इनमें से आप यहाँ पर देखिए पाँच परसेंट लिक्विडिटी का भी आ चुका है और one point five percent treasury का आ चुका है। ये टोटल मिलाकर हो रहा है थर्टी पॉइंट फाइव परसेंट जो यहाँ पर है। अब इस फिफ्टीन परसेंट एयर ड्रॉप में से भी कुछ अमाउंट है जो लोगों ने स्टेक पर लगाया हुआ है, जो यहाँ पर ट्वेंटी फोर्थ ऑफ सितंबर को अनलॉक होने वाला है, मतलब वो भी यहाँ पर अभी लॉक्ड रहेगा, 24 सितंबर तक अनलॉक होने वाला नहीं। और उसमें भी अगर हम देखें यहाँ पर मिलियंस ऑफ टोकन्स हो चुके हैं, मुझे लगता है 10-20 मिलियन तो होंगे ही होंगे जो यहाँ पर स्टेक पर लगा कर रखेंगे। जिसे 2-4 TOKEN मिले हुए हैं, जिसे 10 TOKEN मिले हुए हैं, उन्होंने यहाँ पर स्टेक पर लगा दिया इस उम्मीद में BWB या फिर कुछ अदर टोकन्स वहाँ पर एक्सचेंजेस की तरफ से दे दिए जाए जो ऑफर वहाँ पर वो चला रहे हैं स्टेक करने पर। अब बात आती है इसका सप्लाई कितना रहने वाला है, 305 मिलियन। अब बद से बदतर हालात भी हो जाते हैं, नेगेटिविटी जिस प्रकार से क्रिएट हो रही है वो भी यहाँ पर अगर देखने को मिलती है तो अराउंड इसका प्राइस यहाँ पर एक डॉलर तक तो जाना चाहिए, क्योंकि अगर एक डॉलर तक इसका प्राइस जाता है तो यहाँ पर इसका जो मार्केट कैप उस समय सर्कुलेटिंग सप्लाई के ऊपर डिपेंड करने पर रहेगा, वो लगभग यहाँ पर 305 मिलियन डॉलर रहेगा। इतना यहाँ पर जा सकता है, नेगेटिविटी है, अदरवाइज यहाँ पर अच्छा जाता। दूसरी बात आती है, दूसरी कंडीशन की हम बात कर लेते हैं। डॉग्स से कंपैरिजन करें तो डॉग्स को लेकर तो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिविटी थी, इसी वजह से डॉग्स ने उस प्राइस को होल्ड करके रखा हुआ है। अब यहाँ पर जैसे ही मार्केट में आएगा एक डॉलर भी जाता है, कई लोग यहाँ पर इसे सेल भी कर देंगे, लेकिन एक चीज़ आपको ध्यान में रखना है, अगर सेल भी करेंगे तो यहाँ पर 305 मिलियन ही इसका सप्लाई है, ज़्यादा सप्लाई नहीं है। अगर सप्लाई यहाँ पर रहता 100 बिलियन तब समझते कि प्राइस में अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल सकती थी। अब यहाँ पर अगर डॉग्स से कंपैरिजन करें तो डॉग्स का जो प्राइस था और जो मार्केट कैप उसने गेन किया था वो 600 मिलियन डॉलर था। अगर ये इतना मार्केट कैप गेन करता है ना तो यहाँ पर इसका प्राइस चले जाएगा लगभग दो डॉलर, मतलब आईएनआर में 180 170 रुपए के आसपास। अब 170 मतलब दो डॉलर और उसके साथ ही मार्केट कैप अराउंड यहाँ पर 610 मिलियन डॉलर जो पॉसिबल नजर आता है। अगर आप सिनेरियो देखें तो ये क्रिएट हो सकता है। अगर तीन डॉलर जाता है तो लगभग यहाँ पर इसका जो मार्केट कैप होगा वो 915 के आसपास होगा, 915 मिलियन डॉलर। मतलब जो हम यहाँ पर अप्रोक्सीमेटली लेकर चल रहे थे वन बिलियन डॉलर का मार्केट कैप यहाँ पर ये हिट कर सकता है या नहीं कर सकता है। अगर वन बिलियन डॉलर का मार्केट कैप हिट किया तो इसका प्राइस अराउंड रहने वाला है तीन डॉलर के आसपास, और तीन डॉलर अगर आपके पास सौ यहाँ पर CATI TOKEN है तो आपको मिल जाएंगे लगभग तीन सौ डॉलर। तो एक बढ़िया यहाँ पर प्रॉफिट हो सकता है। ये मैं यहाँ पर सप्लाई के बेसिस पर बता रहा हूँ। अगर आपको कुछ इनकरेक्ट लग रहा है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। बात आती है सेल करना है या नहीं करना है, तो एक डॉलर के अराउंड अगर ये मिल रहा है, यहाँ पर इसका प्राइस जा रहा है, तो एक डॉलर से अबाव में आप इसे सेल कर सकते हैं और डिपेंड करता है आपके ऊपर, लेकिन नेगेटिविटी काफ़ी ज़्यादा है, इस वजह से कई लोग यहाँ पर इसे सेल करते हुए भी नजर आएंगे। और कोई भी अपडेट के लिए टेलीग्राम से कनेक्टेड रहें दोस्तों, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें। टोकन्स अभी तक अलोकेट नहीं हुए हैं, मतलब अलोकेट तो हो गए हैं लेकिन आपके एक्सचेंजेस पर नहीं आए होंगे। वो एक्सचेंजेस पर कब आएंगे, वो जिस दिन लिस्ट हो रहा है ना उससे कुछ घंटे पहले वहां पर वो एक्सचेंजेस के ऊपर आ जाएंगे, जहां पर भी आपने एड्रेस डाला होगा, चाहे वो बिटगेट का हो, बायबिट का हो या फिर बाइनेंस का हो। अब हम आपको मिलते हैं किसी अदर अपडेट के साथ। Thank you.